नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि Mv Maker application में आप अपनी फ़ोटो से वीडियो कैसे क्रिएट कर सकते हो। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो कि Mv Maker application में अपनी फ़ोटो से वीडियो कैसे क्रिएट करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस, सबसे पहले इसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है और गाइस प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पर आपको Mv Maker application को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। और गाइस जैसे ही एप्लीकेशन को ओपन करेंगे उसके बाद गाइस करना क्या होगा, यहाँ पर गाइस आपके सामने कुछ ऐड होगी तो सबसे पहले ऐड को क्लोज कर लेना है और उसके बाद देख सकते हो कुछ इस तरह से एप्लीकेशन आपके सामने ओपन हो जाएगी। अब गाइस यहाँ पर देख सकते हो ऊपर की साइड में आपको Photo Se Video क्रिएट करने के लिए बहुत सारी यहाँ पर कैटेगरीज आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ से जिस भी कैटेगरी को आपको सेलेक्ट करना है यहाँ पर इजीली आप उस कैटेगरी को सेलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा नीचे की साइड में देख सकते हो यहाँ पर आपको बहुत सारे टेम्पलेट्स देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ से अगर किसी टेम्पलेट को आपको सेलेक्ट करना है तो यहाँ से भी आप टेम्पलेट को सेलेक्ट कर सकते हो। तो चलिए गाइस, एग्जाम्पल के लिए हम इस टेम्पलेट को यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और गाइस जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर टेम्पलेट्स ओपन हो जाएगा। अब गाइस यहाँ पर आपको करना क्या होगा, यहाँ पर गाइस इस टेम्पलेट के अंदर आप अपनी फोटो कैसे ऐड करेंगे तो उसके लिए देखते हो नीचे की साइड में प्लीज सेलेक्ट फोर फोटोज, तो यहाँ पर प्लीज सेलेक्ट फोर फोटोज वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर देखते हो जो प्लस वाला आइकॉन है इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और इसके ऊपर जैसे ही हम क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर गाइस हमारी गैलरी ओपन हो जाएगी। अब गाइस क्या करना होगा, यहाँ पर अपनी गैलरी से यहाँ पर जो फोटो सेलेक्ट कर लेने हैं। तो चलिए गाइस मैं अपनी गैलरी से यहाँ पर कुछ फोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ। फोटो सेलेक्ट करने के बाद गाइस करना क्या होगा, यहाँ पर ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और गाइस जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे उसके बाद हमारे जो फोटो यहाँ पर ऐड हो जाएंगे। उसके बाद गाइस करना क्या होगा, यहाँ पर अगर आपको अपना म्यूजिक जो है चेंज करना है, इस टेम्पलेट का जो म्यूजिक है उसे चेंज करना है, वीडियो के अंदर जो भी म्यूजिक है उसको चेंज करके आपको दूसरा म्यूजिक लगाना है तो यहाँ पर रिप्लेस म्यूजिक पर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर गाइस जो म्यूजिक बहुत सारे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ से जो भी आपको म्यूजिक चेंज करना है यहाँ पर आप कर सकते हो। इसके अलावा गाइस देख सकते हो यहाँ पर आपका जो है एडिटिंग यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। अब गाइस हमारा जो वीडियो वो क्रिएट हो चुका है। उसके बाद गाइस करना क्या होगा, यहाँ पर देख सकते हो मेक वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है और इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करोगे उसके बाद देख सकते हो लोडिंग यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है और गाइस कुछ ही सेकंड के अंदर हमारा जो वीडियो रहेगा वो क्रिएट हो जाएगा। और गाइस इस तरह से आप जो है Mv Maker application के अंदर अपनी फोटो से शानदार वीडियो क्रिएट कर सकते हो। और गाइस कुछ ही सेकंड के अंदर ये वीडियो अपनी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो इस तरह से आप जो Mv Maker application में अपनी Photo Se Video क्रिएट कर सकते हो। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।